रविवार की सुबह चार दोस्त रिया, राहुल, सोनाली और अमन जंगल की सैर पर निकले हुए थे। उनके साथ रिया के पापा भी थे, जो जंगल के रास्तों से अच्छी तरह वाकिफ थे। पेड़ों की हरी छांव उन्हें तेज धूप से बचा रही थी। रास्ते में उन्हें रंग बिरंगे फूल, कूदते हुए खरगोश और ऊंचे पेड़ों पर बैठे हुए पंछी दिखे। बच्चे खुशी से उछल कूद कर रहे थे और जंगल की आवाजें सुनने में मशगूल थे। थोड़ी दूर चलने के बाद रास्ते में एक छोटी सी नदी आ गई। राहुल ने सबसे पहले पानी में कूदने की कोशिश की, लेकिन रिया ने उसे रोक लिया। उन्होंने अपने पापा से पूछा कि क्या वे नदी पार कर सकते हैं। पापा ने मुस्कुराते हुए कहा, बिल्कुल, जरा संभल कर चलना। उन्होंने बच्चों को नदी पार करने में मदद की। नदी पार करने के बाद एक पहाड़ी चढ़ाई शुरू हुई। रास्ते में कुछ पेड़ गिरे हुए थे, जिन्हें पार करने में उन्हें थोड़ी दिक्कत हुई, लेकिन बच्चों ने हार नहीं मानी। वे एक दूसरे की मदद करते हुए धीरे धीरे चढ़ते गए। आखिरकार वे पहाड़ी की चोटी पर पहुंच गए। ऊपर से जंगल का नजारा बहुत ही खूबसूरत था। दूर तक हरे पेड़ ही पेड़ नजर आ रहे थे। पेड़ों के बीच से निकलती हुई एक नदी भी चमक रही थी। बच्चों ने खुशी से ताली बजाई। यह उनके लिए एक यादगार ट्रैकिंग का अनुभव था। उन्होंने जंगल की खूबसूरती को करीब से देखा और टीम वर्क का महत्व समझा।